नमस्कार, sm news में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और आप देख रहे हैं sm news. आज हमारे साथ है फौजी जनता पा-, फौजी जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Ram Mehar Malik जी। मलिक जी, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद कोमल।
सर, मैं पूछना चाहती हूँ कि ये जो 370 और 35 ए को हटाया गया है, इसके पीछे क्या राज-, राजनीतिक रहेगी?
अ, कोमल, ये सरकार जो है, ये पिछले पाँच साल का इसने जो टाइम पूरा किया है, इसने किसी भी काम को जनता की भलाई को ध्यान में रखते हुए नहीं किया है। इसने हमारा हमेशा अपना वोट बैंक को ध्यान में रखा है कि कौन सा काम करने से वोट ज़्यादा मिलेंगे। ये उसी तरीके से चलते हैं। इनको जनता की भलाई से या उनके दुख सुख से कोई लेना देना नहीं है। अब ये तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए, मैं इसका कोई विरोध नहीं कर रहा हूँ, हटाया है, चलो अच्छी बात है, हट गया तो शायद आगे कुछ अच्छा ही होगा। लेकिन सबसे पहला सवाल तो मेरा ये है कि ये पिछले पाँच साल क्या कर रहे थे, पाँच साल में क्यों नहीं हटाया, जबकि इनके घोषणा पत्र में लिखा हुआ था। तो वो पाँच साल चुप बैठे रहिए और अब आया तो एक मिनट में इन्होंने ऐसे तरीके से कर दिया कि इसमें तो कोई समस्या थी ही नहीं। समस्या नहीं थी तो पिछले पाँच साल क्यों इंतजार करते रहे, उसी टाइम हटा देते। अच्छा, फिर जो भी है इनका हटाने का, मैं इसके हटाने का कोई ये नहीं कह रहा हूँ कि नुकसान होगा देश को, लेकिन हटाने का तरीका संवैधानिक नहीं था इनका। तो इसका संवैधानिक तरीका होना चाहिए था कि ये, अ, वहाँ की विधानसभा से इसको पहले पारित कराते, उसके बाद करते। विधानसभा इन्होंने पहले भंग कर दिया, गवर्नर, गवर्नर का वहाँ राज कर दिया, गवर्नर राज में तो डायरेक्ट सेंटर का राज चलता है। इसके बावजूद चलो ठीक है, जो भी था किसी ने लगाया था, इन्होंने हटा दिया, और हटाने के बाद उम्मीद हम लगाते हैं कि शायद जो भी होगा अच्छा ही होगा, जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए शायद अच्छा ही होगा, उनकी तरक्की होगी। लेकिन उसका बार बार गलत उस बात को लेकर के इवेंट के तौर पर इसका इस्तेमाल करना ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। अभी इन्होंने अभी जो दो हमारे, अ, विधानसभा के चुनाव थे दो प्रदेशों में, हरियाणा और महाराष्ट्र में, खुद माननीय प्रधो-, प्रधानमंत्री महोदय ने कई बार बोला है, हमने तीन सौ सत्तर हटा दिया, हमने पैंतीस हटा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। तो ये स्टेटों में जाकर के बताने की बात नहीं है, ये उन, उनको यानी कि इसके महाराष्ट्र से इस, इससे क्या लेना देना, हरियाणा को इससे क्या लेना देना। भाई प्रदेश में जाकर के प्रदेश के मुद्दे बताइए, प्रदेश के मुद्दे बता नहीं रहे हैं, आम जनता के जो दुख हैं, उनके जो कष्ट हैं, उनके बारे में कुछ समाधान दे नहीं रहे हैं। ये तो टोटली जितना भी है कि जनता को बेवकूफ़ कैसे बनाया जाता है, उनको कैसे अट्रैक्ट किया जाता है, सिर्फ वो चीज़ें बता रहे हैं। इन्होंने यहाँ तक कहा है कि हिम्मत है अपोजिशन वालों में तो अपने घोषणा पत्र में लिखिए और इसको दोबारा लागू कीजिए। क्या मतलब है, एक प्रधानमंत्री के मुंह, मुंह से ये शोभा नहीं देता, वो चैलेंज कर रहे हैं उनको दोबारा लगाइए। अरे क्यों लगाना दोबारा, जब तुमने हटा दिया है और हटाने से देश का भला है तो वो क्यों लगाएंगे। तो ये चीज़ें उनको चैलेंज करना ये शोभा, मतलब वो पद की गरिमा को भी जो है ना ये बिल्कुल एकदम से हल्का कर देते हैं, ये उनको कहने की बात नहीं है। और मैं, अ, इनसे निवेदन करना चाहूँगा कि इस चीज़ का आप इस तरीके से आपने हटा दिया, ठीक है, it's okay, हम उम्मीद लगाते हैं कि इससे भला होगा देश का। तो उसको बार बार उसको ना इवेंट मत बनाइए, हर जगह जा कर के उसको चैलेंज करना, इन्होंने ये कर दिया वो कर दिया, हटा के दिखाइए, दोबारा लगाइए, ये लगाइए, ये इस तरीके से चैलेंज करना ये प्रधानमंत्री के ओहदे के काबिल नहीं है। तो ये इसका मैं यही सलाह दूंगा, हट गया है, ठीक है, और अब कोशिश करें कि प्रदेश की वहाँ की अच्छी तरह से तरक्की हो और देश के बाकी जितनी तरक्की और प्रदेशों में हो रही है वो कहीं से भी मतलब वो पीछे ना रहे हमसे, उनको हम बराबर बराबर समझें। और अपने देश का हिस्सा वो पहले भी था, देश का हिस्सा आज भी है, ऐसा तो नहीं है वो कोई पहले जम्मू कश्मीर हमारा नहीं था, ऐसा थोड़ी, पहले भी हमारा अभिन्न अंग था और अभी भी अभिन्न अंग है। तो मैं निवेदन ये करूंगा कि ये ओछी हरकतें बंद करें, ये जो ना छोटी राजनीति इसके ऊपर ना करें। हट गया है, अच्छी बात है, अब प्रदेश को आगे बढ़ाओ और इसको आगे चलो, इसको पीछे छोड़ दो, अभी वो हट गया। इसका गलत इस्तेमाल, बार बार मिसयूज करना, अपोजिशन को धमकी देना, ये गलत है, ये ये दुखद है, ये दुखद है।
धन्यवाद हमारे चैनल से बात करने के लिए। नमस्कार।
जय हिंद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।